हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग अब मैं आपको इसकोर्षिप जो बताने वाला हो मेटा पोस्ट मेट्रिक ओबिसी के बारे हम बात करेंगे सभी इसकोर्षिप के बारे में आपको आज पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी अलग-अलग वीडियो में तो पोस्ट मेट्रि में बता चुके मेदा भी आपको बता दी है अब बात कर रहे हैं पॉस्ट मेट्रिक ओविसी और इसके बात करेंगे सभी के बेटा तीनों या पांचों इसकोर्षिप जो अपको वीडियो होगे वह सेपरेंट मिल जाएगे फिस चार्ट आपको और वीडियो में दिखाते ह में आप देख लिए बिटा जो है गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज का तो वन लेक के आस्ता स्वीस रही है 2020 पे 21 में पहुंच ज्यादा ज्यादा है यह होगी तो ज्यादा पर चेंजिस नहीं आएगा प्राइवट मेडिकल को रहें बार लाग से लेकर के बार लाग के पीच में रहती है और वैसे हम इसकोरशिव का मेरीपीट उठाएगे तो हमें तो कोई इसकोरशिक पीच करना नहीं है पोस्ट मेट्रिक OBC ठीक है तो हम बात करेंगे बेटा पोस्ट मेट्रिक OBC पोस्ट मेट्रिक जो इसकोरशिव इसकोरशिव होती है बेटा इसमें जो परसेंटेज का बाउन्डिशन खतम हो जाता है इंट में हमारे जो percentage है कितने percentage कोई माइडे नहीं रखता है सिर्फ के percentage इतने माइडे रखते हैं कि हम exam में participate करें जैसे कि जन्रल category की बात करें तो जन्रल category के लिए 50% की जरूत पड़ती है पर post matric o bc category बात करें जरूत हो गई लिए तो तो SCST OBC को नीट में फॉर्म फिल अप करने के लिए 40% क्या ही मार्क्स ज़रोग परती है तो कम सकम यहीं मार्क्स की बात करें तो OBC के लिए हमें पर्थ में चाहिए CDAC हो, ICAC हो यह MP बोर्डों कितने मार्क्स चाहिए 40% मार्क्स चाहिए इसके अलावा जो है income limit किती होती हो देखते हैं तो यह स्कॉर्शिप स्किम जो होती है पोस्ट मेट्रिक OBC को रन करने का जो काम होगा इस पूरी स्कॉर्शिप में में जो ध्यान देना है तो आपको पहले ही बता है कि जो परसेंटेज है 12 को इतने मार्क्स चाहिए इस पोस्ट मेट्रिक OBC का बेनिफिट लेने के जितने मार्क्स हमें क्या है फॉर्म फिलब करने के लिए कंपल सरी होते है मतला मिनिममम 40 परसेंट मार्क्स चाहिए 12 में ठीक है अब यहाँ पर इंकम लिबिट बहुत बड़ा क्राइटरिय रहता है तो जिनको भी पॉस्ट मेट्रिक OBC से बेनिफिट लेना है तो हमें देखना है कि हमारे जब पेरेंट से एक तरीके से फैमेली जो इंकम होती है वह मैजिमम से मैजिम 3 लेग होना चाहिए से जादा नहीं होना चाहिए यदि हम तीन लाग के से कम हमारे पास जो इंकम है तो हम इस्किम का बेनिफिट ले सकते हैं ठीक है इसके सासाथ क्या है कि कुछ post-metrics scholarship से उन्होंने कुछ changes कि और कुछ additional benefit दिये है यदि आप चात्रवाश के इसके अलावा कूछ hostel वगरा मेश वगरा जो होता है उसका भी आपको additional benefit दियता है कि समें पोस्ट तरिक में यदि आप अंदर रहते हैं तो वहां पर 850 रुपे पर मंत आपको अमांट मिलता है और यदि हम बाहर रहते हैं तो 380 रुपिस का सम्धिंग जो है पर मंत जो है इसका हमें बेनिपिट मिलता है ठीक है चली इसके अलावा इसमें जो तील लाग का इंकम लिमिट के अलावा और क्या बेनिपिट और यह टंसन कर्डिशन रहते हैं तो सेम तो सेम रिता है कि वही यदि हम गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज ले रहे हैं तो हमें दो साल तक का रुरल बॉन्ड फॉलो करना पड़ेगा य प्लस यह अमाउन की पात करते हैं तो 25 ले मतलब कि यह जो बॉन्ड वाले जो कॉंसेट होता है चाहे मुख्यमंत्री जनकल्याड इसकीम हो या फिर मुख्यमंत्री मेदावी हो या फिर पोस्ट मेट्रिक है सब में एक जैसा ही रूल्स और डेगलेशन चले है जनकल्याड म सब्सक्रिख सब्सक्राइब करने कि पेड्रिक मेर्ट लाई हैं आपको इंकम के जिए या फिर सब्सक्राइब करेंग या फिर गते हैं मुख्यमंत्री मेदावी की इसकीम प्रसंटर मेंख्यम es tinglaan seечение wod ». और 12 में percentage MP Board की बात करें तो 70% and CBSE, ICSE की बात करें तो 85% या उससे ज्यादा होना चाहिए ठीक है बाकी bond की बात करें तो वही government college के लिए 2 साल गाउं में काम करना पड़ेगा प्लस 10 लाग का bond है और private college ये आप लेते हैं तो 5 साल का bond रहेगा पास साल का गाउं में काम करने का bond रहेगा प्लस 25 लाग का bond रहता है ठीक है तो बाकी जो एडिशनल जो हमें bond है या contract होता है वो तो लगबख सभी स्कॉर्ण सेब्स के में सेव होता है और भी सेव रहेगा ठीक है नेक्स देख दें तो इसमें एडिविशन के लिए पेटा वह हमें एक तरीके से मेडिकल कॉलेज में ड़ाए